बहुत लोगों को ना प्रॉब्लम्स होती है, खासकर जो कि पार्लर से मेकअप करवाना नहीं चाहते और वो चाहते हैं कि अपना मेकअप ना खुद घर पे करे, चाहे वो ब्राइडल हो या पार्टी वेयर। आज मैं आप लोगों को एक ऐसा मेकअप बताने वाली हूँ जो कि आप लोग ब्राइडल में भी ट्राई कर सकते हो एंड साथ ही साथ अपना पार्टी में भी ट्राई कर सकते हो। एकदम रैंडम मेकअप है, मैंने बिल्कुल भी कुछ ज्वेलरी वेलरी नहीं लिया है कि कुछ मैंने ऐसा ड्रेस नहीं लिया है जिससे मैं ये शूट कर सकूँ, लेकिन हाँ मैं आज आप लोगों को पूरा का पूरा मेकअप करके बताने वाली हूँ। स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा, बहुत ही अच्छा मेकअप होने वाला है आज का। सबसे पहले मैं यहाँ पर लगा रही हूँ प्राइमर, जो कि हमारे फेस के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले मैं अपने फेस को वॉश करके अच्छी तरीके से टोनर एंड साथ ही साथ ना सीरम लगा करके प्रेप कर ली थी। ओके एंड उसके बाद मैं ना अभी आप लोगों को कुछ इस तरीके से प्राइमर अप्लाई करना है जिससे आप लोगों के फेस के जो पोर्स हैं वो बहुत ही अच्छे से मिनिमाइज हो जाएँ। देन उसके बाद ना आप लोगों को सबसे पहले ध्यान रखना है कि आप लोगों को अपना आईब्रो सेट करना है। आईब्रो सेट करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है एंड सबसे पहला थिंग होता है आईब्रो सेट करना। अगर आप लोग मेकअप के बाद आईब्रो सेट करोगे ना बहुत ज़्यादा केकी दिखेगा। इससे बेहतर ये है कि आप लोग सबसे पहले ही अपना आईब्रो सेट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं अपना आईब्रो सेट कर रही हूँ अपने आई शैडो पैलेट से। इसमें से मैंने डार्क ब्राउन कलर लिया है क्योंकि मुझे ब्राउन कलर काफ़ी ज़्यादा पसंद है। एंड ये देख सकते हो एकदम नेचुरली तरीके से मैं यहाँ पर आईब्रो सेट करूँगी। सेकंड साइड का भी मैं कुछ इसी तरीके से सेट करूँगी, ये आप लोग देख ही सकते हो। एंड कुछ इस तरीके से सेट करने के बाद में ना ये आएगा कुछ इस तरीके का लुक। एंड उसे ना आप लोगों को अच्छे तरीके से कॉम्ब करना है। कॉम्ब इसलिए किया जाता है क्योंकि नेचुरली तौर पर ना आप लोगों का आईब्रो अच्छा दिखना चाहिए। देख सकते हो पूरा नेचुरल दिख रहा है भाई, एकदम नेचुरल, ऐसा नहीं लग रहा है कि मैंने कुछ इसमें लगाया हुआ है। ओके, तो आप लोगों को कुछ इसी तरीके से ना आप लोगों को अपना आईब्रो सेट करना है। देन उसके बाद ना आईब्रोज को ना हाईलाइट करना है लाइक अपने कंसीलर से। ओके, तो कन, मतलब आईब्रो के ऊपर नहीं लगाना है यार, आप लोगों को आईब्रो के किनारे लगाना है, जिससे आप लोगों का जो आईब्रो ना एकदम ही अच्छे से हाईलाइट हो जाएगा। एंड ये देख सकते हो साइड साइड पर लगा लिया है मैंने, दोनों साइड लगाया है। एंड ये तीसरा साइड भी, चौथा साइड भी मैंने लगा लिया। ओके, ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप लोगों को अपना आईब्रो सेट करना है। फिर इसे अच्छी तरीके से ना ब्लेंड कर लेना है। ब्लेंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ब्लेंड करने से आप लोगों का मतलब जो आईब्रो का शेप रहता है वो काफ़ी अच्छे से निखर करके आएगा। ओके, ये देख सकते हो एकदम साइड साइड आप लोगों का हाईलाइट दिखेगा, तो इसलिए ना स्टेप बाय स्टेप सभी स्टेप को फॉलो करिएगा। ओके, देन ये देख सकते हो सेट हो चुका है। एंड उसके बाद सेकंड साइड का भी मैं यहाँ पर सेट कर लूँगी कुछ इस तरीके से। कंसीलर से सेट किया हुआ है। उसके बाद मैं बाद ना मैं यहाँ पास ऑरेंज पिगमेंटेशन ले रही हूँ, जिससे मैं अपने डार्क सर्कल एरिया पर लगाऊंगी ताकि मेरा डार्क सर्कल हाइड हो जाए कलर करेक्टर के तौर पर। ओके, एंड कुछ इस तरीके से लगाया है मैंने। इससे पहले ना पिंक कलर का ट्राई किया, बट पिंक कलर का ना उतना अच्छा लगा नहीं मुझे स्विस ब्यूटी का। देन इसलिए मैंने यहाँ पास लिया है इनसाइट कॉस्मेटिक का। ओके, ये आप लोग देख ही सकते हो।
कुछ इस तरीके से। एंड uh, उसके बाद ना आप लोगों को क्या कर लेना, इसको भी अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना। एंड सबसे पहले मैं अभी क्यों लगाई हूँ वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगी। देखो सबसे पहले तो कंसीलर मैं लगा रही हूँ भर भर के ऊपर में, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में नहीं लगाना है, बस जितना मैं आप लोगों का कवर हो जाए उतना लगाना है। ओके, ये देख ही सकते हो आप लोग। उसके बाद मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी। मैंने पहले ऑरेंज पिगमेंटेशन इसलिए लगाया क्योंकि अगर कोई सा भी एक्सेस पार्ट निकलता है और वो ना आप लोगों की स्किन में निक-, अ, मतलब चिपक जाता है ना तो वो निकलता नहीं है, इसलिए पहले ना ऑरेंज पिगमेंटेशन मैंने लगा लिया। ओके, कलर करेक्टर। एंड उसके बाद ना जो मैंने अपर आईलिड्स पर कंसीलर लगाए थे उसको भी मैंने यहाँ पर सेट कर लिया है कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हो आप लोग। सेट कर लिया है मैंने लूज पाउडर से, ताकि इसमें जब भी मैं कलर अप्लाई करूँ ना तो अच्छे से निखर करके आए। इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक येलो कलर, क्योंकि आज मैं एकदम ब्राइट वाला मेकअप करने वाली हूँ, पार्टी वेयर मेकअप है। ओके, तो येलो कलर को मैंने अपने कट क्रीज पर अच्छे तरीके से अप्लाई किया हुआ है, ये देख सकते हो आप लोग। येलो कलर अप्लाई करने के बाद मैं ना यहाँ पर लूँगी मैं थोड़ा ऑरेंजिश टाइप का कलर एंड उसको भी मैं कट क्रीज के ऊपर येलो कलर के बगल में ही अप्लाई करूँगी, ये देख सकते हो आप लोग। कुछ इस तरीके से अच्छे तरीके से आप लोगों को ब्लेंड करना है, क्योंकि ना ब्लेंडिंग का काम जो होता है ना वो मेकअप में काफ़ी अच्छे से करने से ही आप लोगों को मेकअप अच्छा लगेगा। एंड ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पास लगाया है थोड़ा सा नेवी ब्लू कलर, ताकि एक बहुत ही अच्छा सा शेप आए। एंड उसके बाद ना मैं यहाँ पास थोड़ा सा डार्क ब्राउन कलर भी लगा करके छोड़ दूंगी। Then उसके बाद ना मैं यहाँ पास कट क्रीज बनाऊंगी। कट क्रीज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ब्राइडल मेकअप के लिए, पार्टी मेकअप में भी आप लोग ट्राई कर सकते हो। एंड जो भी अभी मैं कलर यूज़ करी हूँ उसके जगह में आप लोग कोई सा भी कलर रिप्लेस कर सकते हो। ओके, कट क्रीज आप लोग देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल कट क्रीज बना है यार एक ही बार में। तो आप लोग भी अगर कट क्रीज के लिए ट्राई करना चाहते हो तो आप लोगों के लिए एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप लोग वहां से जा कर के देख सकते हो। ओके, मेरे चैनल पर आप लोगों को मिल जाएगा। कट क्रीज मैंने यहाँ पास बना लिया है एक साइड का। उसके बाद मैं यहाँ पास बनाई हूँ सेकेंड साइड का कट क्रीज, ये देख सकते हो ये दोनों साइड का कट क्रीज बन गया है। आप लोगों को इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कंसीलर आप लोगों को बिल्कुल भी ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। Then उसके बाद थोड़ा सा मैंने ग्लिटर प्लेस किया इसके जगह में। उसके बाद एक वो गोल्डन कलर का शेड लिया है, उसके बाद इसे ब्लेंड आउट किया है। ओके, ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से। एंड उसके बाद ना यहाँ पास मैंने एक पिंक कलर लगाया हुआ है ताकि एकदम सा ट्रांजिशन, थोड़ा ट्रांजिशन कलर लगे। एंड उसके बाद इसको भी मैं ब्लेंड करते जाऊँगी सेकेंड साइड का भी। उसका थोड़ा डार्क कलर लिया है मैंने, ब्राउन कलर, then उसका फिर से ब्लेंड कर दिया। उसके बाद एक ग्लिटर वाला जो आईलाइनर आता है ना यार, उसको मैंने कट क्रीज के ऊपर पर एक लाइन के तौर पर पेस्ट किया। लाइक ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से लगाने के बाद ना बहुत ही अच्छा सा उभार बनता है आप लोगों के आइज़ के ऊपर मतलब जो भी आई शेडो आप लोगों ने लगाया है वो। एंड अब लगाते हैं हम लोग कंसीलर जो कि है हमारे अंडर आई के नीचे। ओके तो सबसे पहले मैंने कुछ इस तरीके से अपना आईब्रो को सेट कर लिया है। लाइक आईब्रो तो सेट किया हुआ है, साथ ही साथ आई शेडो भी सेट कर लिया है। एकदम लाइन मैंने यहाँ पर लिया है, देख सकते हो, पूरा लाइन लिया है यहाँ पर से। एंड उसके बाद ना कुछ इस तरीके का ट्रायंगल शेप बनाया जिससे मेरा पूरा का पूरा जो अंडर आई है वो कवर हो जाए। Then उसके बाद ना मैं इसे ब्लेंड करूँगी। ब्लेंड भी यहाँ पर भी आप लोगों को ध्यान रखना है, क्योंकि यही हमारा मेन पॉइंट है, अच्छे तरीके से आप लोगों को ब्लेंड करना है। ओके ये देख सकते हो, पूरा का पूरा ब्लेंड कर लिया है मैंने यहाँ पर। ब्लेंड करने के बाद ही आप लोगों को अच्छा सा शेप मिलेगा आप लोगों के आईज़ के लिए। ये देख सकते हो पूरा का पूरा एकदम सा कैंची सा लुक मिला है एकदम, ये देख सकते हो आप लोग। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ मेरा फाउंडेशन जो कि है मेबलिन का। क्या फाउंडेशन हो तो मैं भूल गई यार, लेकिन मेबलिन का फाउंडेशन है। ओके आ, हाँ सुपर स्टे फाउंडेशन जो कि आप लोगों का आठ घंटे नौ घंटे तक आप लोगों के फेस पे रहता है। ओके वाटर प्रूफ है साथ साथ। एंड इसे अच्छे तरीके से अपने ऑल ओवर फेस पर प्लेस करने के बाद में मैं यहाँ पर ब्लेंडिंग का काम कर रही हूँ। लाइक ब्लेंडिंग यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अच्छे तरीके से फेस पर सभी जगह लगा लीजिएगा। एंड ये देख सकते हो पूरे के पूरी जगह पर मैंने अपना फाउंडेशन लगा लिया है। याद रखिएगा कभी भी अपना फाउंडेशन लगाओ तो अपने स्किन टोन से सिर्फ एक ही टोन ज़्यादा लेना। लेकिन मैं अभी यहाँ पर मेकअप कर रही हूँ फेयर स्किन टोन के लिए, भले ही मैं ज़्यादा गोरी नहीं हूँ यार, लेकिन हाँ मैं आज आप लोगों को फेयर स्किन टोन के लिए मेकअप करके बता रही हूँ। ओके एंड ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से। आप लोग चाहोगे ना एकदम नॉर्मल बेस भी आप लोग ले सकते हो, ज़्यादा फाउंडेशन नहीं लगा कर बेबी क्रीम भी आप लोग यूज़ कर सकते हो, या तो लाइट कवरेज वाला फाउंडेशन ले सकते हो, लेकिन उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए super stay and full coverage वाला फाउंडेशन लीजिएगा। उसके बाद मैं यहाँ पर ना थोड़ा सा कंटूरिंग का काम कर रही हूँ अपने ब्लेंडर में ही। यहाँ पर मैंने कंटूर को लिया हुआ है एंड उसे मैं ब्लेंड कर रही हूँ। ओके इस तरीके से बहुत ही अच्छा लगता है कंटूरिंग करना मुझे, क्योंकि इससे फेस का शेप जो है ना काफ़ी अच्छे से निखर करके आता है। ये देख सकते हो आप लोग। कंटूरिंग करने के बाद में ना आप लोगों को नोज़ के पास भी कंटूरिंग करना है ताकि नोज़ भी थोड़ा सा स्लिम दिखे। एंड अगर आप लोगों को कहीं पर भी स्लिम दिखाना है अपने फेस में तो कंटूरिंग सबसे बेस्ट ऑप्शन रहता है। ओके एंड यहाँ पर अब मैं इसे ना सभी के सभी कंटूरिंग एंड साथ साथ फाउंडेशन को अच्छे तरीके से लूज पाउडर से सेट कर ली हूँ। ओके बेक करना है आप लोगों को फाइव मिनट तक, फाइव मिनट के बाद पूरा का पूरा सेट हो जाएगा। Then उसके बाद आप लोग निकाल सकते हो। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ ब्लश जो कि है एन वाई बे का। ओके एंड उसे भी मैं अच्छी तरीके से प्लेस कर रही हूँ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। ओके एंड उसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगी अपना लाइनर, क्योंकि लाइनर के बिना तो आई मेकअप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है अपना लाइनर जो कि है मेरा एन वाई बे का ही है। ये ज़्यादा कवरेज प्रोवाइड नहीं करता है, लाइक कवरेज तो अच्छा है इसका, लेकिन स्टे नहीं करता है ज़्यादा। ओके एंड उसके बाद मैं यहाँ पास ले रही हूँ काजल जो कि ग्लैम ट्वेंटी वन का, एंड काफ़ी अच्छा सा स्टे करता है ये सेवन टू एट आवर्स तो आप लोगों का स्टे करता ही है। एंड उसके बाद हमारा ना लास्ट स्टेप होता है यहाँ पर लिपस्टिक लगाने का, लेकिन उससे पहले अभी हम लोग लगाएँगे यहाँ पर अपने अंडर आई पर थोड़ा थोड़ा आई शेडो, क्योंकि हमारा आई जो है बहुत ज़्यादा छोटा छोटा लग रहा था, इसलिए आई शेडो लगाना ज़रूरी भी है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिप लाइनर लगाया हुआ है, उसके बाद देन फिर लिपस्टिक लगा करके यहाँ पर सेट कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ हाईलाइटर, जो कि मास्टर क्रोम का हाईलाइटिंग पैलेट, जो कि मेबलिन मास्टर क्रोम का। एंड ये देख सकते हो पूरा का पूरा लुक रेडी है। एंड फेस मेकअप है, मैंने कोई सा भी आ, कपड़ा या ज्वेलरी रेंट पर नहीं लिया क्योंकि मैं अभी उतना ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकती। देन ये आप लोगों का हो गया है makeup step by step try करिए, बहुत ही अच्छा सा मेकअप होगा आप लोगों का भी। एंड ब्राइडल एंड पार्टीज़ के लिए आप लोग ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा।